नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Prevalent Education पे। बहुत सारे छात्रों की क्वेरीज आ रही है लगातार, Computer Certificate को लेकर लगातार कंफ्यूजन बना हुआ है। आप लोग इस वीडियो में बने रहे, मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, कौन-कौन लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा Typing Software के बारे में बताऊंगा कि सबसे बेस्ट Typing Software कौन सा है, बैक स्पेस अलाउ है कि नहीं अलाउ है, आपको कौन सा टाइपिंग का मैटर कौन सा टाइप करना है, जजमेंट कहाँ से मिलेगा, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, इस वीडियो में बने रहें, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों में से जो भी कैंडिडेट पहली बार हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हो, आपके मन में कोई भी सवाल, कोई भी शंका, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने सवालों को लिखिए। जो भी अगला वीडियो आएगा आपके सवालों का समाधान किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम चैनल शेयर कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, रिसेंटली मैंने इसमें एग्रीकल्चर के मटेरियल्स प्रोवाइड किए हैं, स्टडी मटेरियल्स मैंने आपको एग्रीकल्चर का प्रोवाइड किया है, हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज दोनों में। इसके अलावा इन्वायरमेंट की भी मैंने स्टडी मटेरियल्स आपको प्रोवाइड किए हैं इन्वायरमेंट के, और अभी जल्द ही मैं आपको इकोनॉमिक्स के भी स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा मैंने यहाँ पे अभी साइंस के स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड किए हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, एनसीईआरटी की बुक भी मैं जल्द प्रोवाइड कर दूंगा, हिस्ट्री की, ठीक है। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी स्टडी मटेरियल्स, अ, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, सभी आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करूंगा और सभी फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, आपको कोई भी चार्ज पे नहीं करना होगा। आप लोग इसका लाभ उठा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, अ, टेलीग्राम चैनल की, तो आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं और गरीब छात्रों के साथ शेयर कर सकते हैं जिनके पास कोई भी सुविधा नहीं है, तो आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं, ठीक है। सभी मटेरियल्स फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, आप लोग इसका लाभ उठा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात मैं, मैं बताता हूं, देखिए आप लोग ध्यान से सुनिएगा। आप लोग ग्रेजुएट, अ, मतलब ग्रेजुएशन कर चुके हो। यदि आपने अपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर विषय नहीं पढ़ा है, यदि आपने अपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर विषय नहीं पढ़ा है, तब आपको अलग से Computer Certificate लेने की आवश्यकता है, ठीक है। समझ में आया पहली बात। दूसरी बात सुनिए, कंप्यूटर एप्लीकेशन और कंप्यूटर साइंस दोनों एक ही बात है। कंफ्यूज मत होइएगा कि, अ, एडवर्टीजमेंट में लिखा हुआ है कंप्यूटर साइंस, कभी कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का मतलब भी कंप्यूटर साइंस ही होता है, ठीक है। IT का मतलब ही होता है कंप्यूटर। आप लोग जानते हो ना IT sector, IT sector मतलब क्या, कंप्यूटर, ठीक है। तो आप लोग इससे कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों एक ही बात है, ठीक है। देखिए, दो तरीके की डिग्री होती है, एक होती है टेक्निकल डिग्री और एक होती है सिंपल डिग्री, ठीक है। टेक्निकल डिग्री में क्या क्या आता है, टेक-, टेक्निकल डिग्री में आपका बीसीए आ गया, ठीक है, या फिर एमसीए आ गया, या फिर आपका बीटेक आया, ठीक है। जो मैं ये मैं आपको सबसे जो मोस्ट फेमस है यही बता रहा हूं। तो बीसीए वालों को अलग से कंप्यूटर की डिग्री लेने की आवश्यकता नहीं है, अलग से Computer Certificate लेने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आपने कोई ऑलरेडी कंप्यूटर एप्लीकेशन से, अ, ग्रेजुएशन किया है। तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो आप लिख दीजिएगा डिग्री, ठीक है, डिग्री पे टिक करिएगा, आपके पास कंप्यूटर का क्या है, डिग्री है। एमसीए वालों को बता दे रहा हूं। अब देखिए, एमसीए दो तरीके के लोग होते हैं, एक लोग जो, अ, बीए करने के बाद एमसीए करते हैं, ठीक है, कुछ लोग ऐसे होते हैं और कुछ लोग बीसीए के बाद एमसीए करते हैं, तो आपको तो कोई टेंशन नहीं है। तो जो लोग दूसरी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन करते हैं लेकिन बाद में एमसीए कर लेते हैं, तो आप लोग भी एलिजिबल हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास एमसीए की डिग्री है, दो साल के पास, मतलब दो साल की डिग्री आपके पास है, तो आप लोग भी एलिजिबल है। बेझिझक आप लोग फॉर्म अप्लाई करिए और क्या टिक करिएगा, डिग्री पे टिक करिएगा, ठीक है। जब आप, जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो डिग्री वाला ऑप्शन पे टिक करिएगा। मैं बीटेक वालों की बात करता हूँ क्योंकि बीटेक वालों में लगातार कंफ्यूजन बना हुआ है। देखिए, Allahabad High Court 2016 में क्या किया था, 2018 में क्या किया था, ये मैं बता दे रहा हूँ। 2016 में Allahabad High Court ने सबको अलाउ किया था, सबको अलाउ किया था, इंक्लूडिंग जिसके पास सर्टिफिकेट भी नहीं है और जो क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़ा था कंप्यूटर, उसको भी अलाउ किया था। लेकिन 2018 में काफ़ी ज़्यादा परेशानी झेलनी पड़ी थी डीवी में। 2018 में Allahabad High Court ने सिर्फ उनको ही अलाउ किया था जिनके पास, जो लोग बीटेक आईटी से किए हैं या सीएस से किए हैं या इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन से किए हैं। बाकी जो अदर ब्रांचेज हो गई, मैकेनिकल, सिविल और इलेक्ट्रिकल, इन लोग को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई थी, ठीक है। तो आप लोग एक काम कर लीजिए, जो भी छात्र मैकेनिकल के हों, सिविल के हों और अदर ब्रांचेस के हों, केमिकल ब्रांच के हों, अदर ब्रांचेस के हों, तो आप लोग एक आरटीआई कर लीजिए। आरटीआई में आप लोग पूछ लीजिए कि सर हमने अपने ग्रेजुएशन के दौरान एक सेमेस्टर पे कंप्यूटर विषय पढ़ा हुआ है और सेमेस्टर छः मंथ का होता है और ट्रिपल सी तो थ्री मंथ्स का होता है, तो हमने अपने ग्रेजुएशन के दौरान एक सेमेस्टर कंप्यूटर पढ़ा हुआ है जिसका मार्क्स हमारे मार्कशीट में शो हो रहा है, तो क्या हम लोग एलिजिबल हैं? हमारे पास अलग से कंप्यूटर का कोई सर्टिफिकेट नहीं है लेकिन हमने बीटेक में कंप्यूटर पढ़ा हुआ है, तो क्या हम एलिजिबल हैं? ये आप आरटीआई में उत्तर, ये सवाल पूछिएगा, दो तीन दिन में उत्तर आ जाएगा। और यदि आरटीआई से यस का उत्तर आ जाता है तो आप लोग बेझिझक फॉर्म फिल कर दीजिए, क्योंकि देखिए कंफ्यूजन बना हुआ है ना। 2016 में अलाउ किया था लेकिन 2018 में काफ़ी परेशानी, आ, मतलब समझ लीजिए डीवी में काफ़ी परेशान किया था, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ। और बाकी यदि आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप रिस्क ले लीजिए। देखिए लॉजिक क्या कहता है, लॉजिक ये कहता है कि जो भी बंदा बीटेक किया हुआ है उसको तो कंप्यूटर की नॉलेज है ही, लेकिन आप जानते हैं ना यहाँ पे कुछ लोग बहुत परेशान करते हैं, ठीक है। एक बात और बता दे रहा हूँ, कभी भी यूपी पुलिस और यूपी ट्रिपल एस सी और या UPPCS से कभी कंफ्यूज मत करिएगा कि UPPCS में अगर ओ लेवल कहा है तो ओ लेवल ही चलेगा, उसके अलावा कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। Allahabad High Court का केस थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो समझ गए, बीटेक वाले समझ गए। अब बात करते हैं जो जिनके पास सिंपल सा सिंपल डिग्री है, जैसे कुछ लोग बीए करते हैं। अगर आपने अपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर नहीं पढ़ा हुआ है तो आपको अलग से सर्टिफिकेट लेने की आवश्यकता है। सर्टिफिकेट कौन कौन सा चलेगा, चाहे आप ट्रिपल सी करें, ट्रिपल सी चाहे आप यूनिवर्सिटी से करें या नीलिट से करें, आप एलिजिबल हो। चाहे आप ओ लेवल करें, चाहे आप पीजीडीसीए करें, ठीक है, चाहे आप डीसीए करें, चाहे आप एडीसीए करें, आपका सब कुछ एलिजिबल है। बस कंडीशन ये है कि जो भी आपके पास सर्टिफिकेट या डिग्री हो वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से हो या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज से हो, आपका प्राइवेट नहीं चलेगा, प्राइवेट कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं चलेगा, ठीक है। समझ गए कि नहीं समझ गए? प्राइवेट नहीं चलेगा आपका सर्टिफिकेट, ठीक है। अब बात करते हैं बीकॉम वालों की। बीकॉम वालों के पास भी यही कंडीशन है, यदि आपने बीकॉम के दौरान कंप्यूटर विषय नहीं पढ़ा है, ठीक है, यदि आपने बीकॉम के दौरान कंप्यूटर विषय नहीं पढ़ा है तो आपको अलग से सर्टिफिकेट लेने की आवश्यकता है। सर्टिफिकेट कौन कौन सा चलेगा, या, या तो आपके पास ट्रिपल सी हो, या तो ओ लेवल हो, या तो डीसीए हो, या तो एडीसीए हो, या फिर पीजीडीसीए हो, ठीक है। अगर ये सब है तो आप एलिजिबल हैं, अदरवाइज एलिजिबल नहीं है, ठीक है। एक बात और बता, अब बीएससी वाले सुने, ध्यान से सुनिएगा। यदि आपने बीएससी आईटी से किया है या सीएस से किया है तब आपको अलग से सर्टिफिकेट नहीं लेना है, क्योंकि आईटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। आपने बीएससी में पढ़ा है कंप्यूटर, बीएससी सीएस वाले सुन ले, बीएससी सीएस वाले, आपने तीन साल कंप्यूटर पढ़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक बात और सुन लीजिए, जिन्होंने बीएससी किया है और जिनके बीएससी में कंप्यूटर सब्जेक्ट था और आखिरी साल नहीं था, फिर भी आप एलिजिबल हैं, ठीक है। एक बात और बता रहा हूँ, जिनके पास सिंपल बीएससी है, सिंपल मतलब कंप्यूटर आपने पढ़ा ही नहीं अपने ग्रेजुएशन के दौरान, तो आपको अलग से सर्टिफिकेट लेना है। कौन कौन से लेना है, या ट्रिपल सी या ओ लेवल या फिर डीसीए या फिर ए डी, ए डी सी ए या फिर पीजीडीसीए, ठीक है। जैसे मैंने बीए वालों के लिए बताया है रहा हूँ, यही कंडीशन आपके बीबीए में भी लगेगी, ठीक है। अगर बीबीए में आपने कंप्यूटर पढ़ा है और रिजल्ट में मार्क्स शो हो रहा है तो आप एलिजिबल है, अदरवाइज आपके पास कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब एक बात और बता रहा हूँ, कुछ लोगों ने अभी ट्रिपल सी का एग्जाम दिया है अगस्त में, ठीक है। तो एक देखिए, मैं एक बात बता दे रहा हूँ, फॉर्म की लास्ट डेट है 16 सितंबर, फॉर्म की लास्ट डेट है 16 सितंबर। यदि आपका रिजल्ट 16 सितंबर के पहले आ जाता है ट्रिपल सी का, ट्रिपल सी का यदि रिजल्ट 10 सितंबर, 12 सितंबर, 15 सितंबर तक आ जाता है, तब आप फॉर्म फिल कर देना, ठीक है। रिजल्ट नेट में शो हो जाना चाहिए बस। अगर रिजल्ट नेट में शो हो गया है तो आप फॉर्म अप्लाई कर देना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपका रिजल्ट 15 तारीख तक आ जाएगा तो आप फॉर्म फिल कर दीजिए, ठीक है। तो आप लोग एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। और कुछ कैंडिडेट्स और थे जो ये कह रहे हैं कि सर हमको सितंबर में एग्जाम देना है ट्रिपल सी का और रिजल्ट आते आते हमारे हमारे पास सर्टिफिकेट आ जाएगा, तो आप लोग एलिजिबल नहीं हैं, क्योंकि फॉर्म के लास्ट डेट तक, फॉर्म के लास्ट डे तक आपके पास सारी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। फॉर्म के लास्ट डे तक, अगर फॉर्म के लास्ट डेट के बाद आपके पास सर्टिफिकेट आया है या रिजल्ट आया है तब आप एलिजिबल नहीं हो। समझ गए ना ये बात? तो मैंने बीटेक वालों को भी अच्छे से समझा दिया है। जो अदर ब्रांचेज हैं, सिविल वाले, मैकेनिकल वाले, इलेक्ट्रिकल वाले, केमिकल वाले, तो आप लोग आरटीआई कर लो, ठीक है। क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोग रिस्क लो, क्योंकि देखिए आप लोग दोनों फॉर्म अप्लाई करोगे और आठ आठ सौ रुपये दोगे, क्या मतलब सोलह सौ रुपये बर्बाद करने का। बेटर है कि दस रुपये देकर आरटीआई कर लो, आपको उत्तर मिल जाएगा अच्छे से। देखिए लॉजिक तो यही कहता है कि सारे इंजीनियर्स को कंप्यूटर आता है चलाना, बहुत अच्छी नॉलेज होती है, लेकिन अब पता है ना इंडिया में एक एक लाइन का मतलब निकाला जाता है, ठीक है। तो 2016 में तो अलाउ किया था सबको, लेकिन 18 में आपको पता है बहुत परेशान किया था, ठीक है। इसलिए मैं नहीं चाहता कि आप लोग बाद में परेशान हो, क्योंकि जब पूरा कॉन्फिडेंस हो तभी आप तैयारी अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि आपके दिमाग में एक डाउट रहेगा कि यार पता नहीं डीबी में बाहर कर दे कि ना कर दे, तो आप लोग अच्छे से तैयारी नहीं कर पाओगे, मन लगा के पढ़ाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसलिए मैंने बताया है, ठीक है। बाकी मैंने बीए वालों को बता दिया है, बीकॉम वालों को बता दिया है, और जो सिंपल डिग्री है सबको बता दिया है, ठीक है, कि आपको अलग से यदि आपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर नहीं पढ़ा तो आपको अलग से चाहिए सर्टिफिकेट, ठीक है। कौन कौन सा सर्टिफिकेट चल सकता है, या ट्रिपल सी चलेगा, या ओ लेवल चलेगा, या डीसीए चलेगा, या एडीसीए चलेगा, या फिर पीजीडीसीए चलेगा, ठीक है। मैंने बीसीए वालों को बता दिया है कि आपने ऑलरेडी कंप्यूटर पढ़ा हुआ है, मैंने एमसीए वालों को बता दिया कि आपने ऑलरेडी कंप्यूटर पढ़ा हुआ है, ठीक है। पीजीडीसीए वालों के बारे में बता दे रहा हूँ, पीजीडीसीए कहीं से भी हो आपका, कहीं से भी, चाहे यूनिवर्सिटी से हो, चाहे ओपन यूनिवर्सिटी से हो, चाहे डिस्टेंस हो, चाहे करस्पॉन्डेंस हो, आप एलिजिबल हो। ग्रेजुएशन भी आपका कहीं से भी हो, चाहे ओपन हो, चाहे करस्पॉन्डेंस हो, चाहे प्राइवेट हो, चाहे रेगुलर हो, आप एलिजिबल हो तो हो, ठीक है। समझ में आ गया अच्छे से। अब बात करते हैं Typing Software की। देखिए Typing Software मैंने रिकमेंड बहुत, मैं बहुत पहले से रिकमेंड कर रहा हूँ सोनी, ठीक है। सोनी Typing Software ये बहुत अच्छा है। इसके अलावा कुछ लोग J R, J R typing software करते हैं, जे आर भी अच्छा है, सोनी और जे आर दोनों अच्छे हैं। देखिए दोनों का पेड वर्जन आपको लेना पड़ेगा। पेड वर्जन में क्या होता है कि उसमें कॉपी और पेस्ट का ऑप्शन होता है। जैसे मान लीजिए आपने कहीं पे जजमेंट देख लिया तो जजमेंट को आप कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो, और बाद में क्या करोगे, जैसे आप एक्सरसाइज टाइप करते हो वैसे ही स्क्रीन में टाइमर चलता रहता है, बैक टाइमर चलता रहता है, तो आपके स्क्रीन में वो एक्सरसाइज रहेगी जो जजमेंट रहेगा, और उसको आप टाइप कर सकते हो, तो एग्जाम वाली फीलिंग आती है बिल्कुल सेम टू सेम वैसी ही, ठीक है। बीस मिनट का टाइम आप सेट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप पेड वर्जन नहीं लोगे तो उसमें कुछ एक्सरसाइज ही रहती है जो कि प्लेन रहती हैं, उसके अलावा वो लॉक हो जाती है एक्सरसाइज, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि एक दो महीने के लिए आप लोग पेड वर्जन ले लीजिए, ज़्यादा पैसा नहीं लग रहा है, तीन चार सौ रुपये शायद मुझे लग रहा है। तो आप लोग जब सॉफ्टवेयर डाउनलोड करोगे तो उसमें उनकी नंबर वंबर उनका लिखा हुआ है, तो आप लोग उसको कॉल करके उनका सब्सक्रिप्शन ले लेना, पे, पेड वर्जन ले लेना। इससे बेस्ट आपको सॉफ्टवेयर नहीं मिलेगा, सोनी और जे आर से बेटर तो नहीं मिलेगा, ठीक है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और एक बात और बता रहा हूँ आपको, जिन भी कैंडिडेट्स को टाइपिंग नहीं आती बिल्कुल, तो आप लोग टाइम ना वेस्ट करें, कृपया करके टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लीजिए। घर में आप नहीं कर पाओगे, टाइपिंग इंस्टीट्यूट में टाइपिंग आप डेडिकेटली सीखोगे तो आपको आ जाएगी, एक महीने के अंदर आपकी Speed आ जाएगी बीस पच्चीस की, ठीक है। फिर एक महीना जो आपके पास बचेगा अच्छा खासा आप उसमें एक्यूरेसी ये सब मेंटेन कर लीजिएगा, ठीक है। और जिनको थोड़ा थोड़ा टाइपिंग आती है, पंद्रह बीस की Speed जिनके पास है, तो आप लोग घर में सॉफ्टवेयर में ही कर सकते हैं, जे आर और इसमें सोनी में कर सकते हैं, ठीक है। आपको जजमेंट कहाँ से मिलेगा मैं आपको ऑलरेडी बता दिया हूँ, ठीक है। Allahabad High Court की आप साइट खोलिएगा, उसमें पब्लिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, ठीक है। पब्लिकेशन वाले ऑप्शन में आपको जजमेंट रिपोर्ट सब मिल जाएंगी, ठीक है। उसमें एक I L A नाम के इंडियन लॉ रिपोर्ट के नाम से फोल्डर बना है, इंडियन लॉ रिपोर्ट के नाम से आप उसको पीडीएफ उसकी डाउनलोड कर लीजिएगा, और उस पीडीएफ को जब आप कंप्यूटर में ट्रांसफर कर लेंगे तो उसी को कॉपी पेस्ट आप कर सकते हैं जे आर और सोनी में, ठीक है। तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली जा सकते हैं गूगल में इंपॉर्टेंट जजमेंट्स टाइप करिए, सर्च करिएगा important judgments of Supreme Court, ठीक है, या हाई कोर्ट, तो जो तीन चार जजमेंट आपको आ जाएंगे, ठीक है, आप उनको कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं, इसकी लगातार आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। एक बात और बता रहा हूँ, बैक स्पेस यूज होगा, ठीक है, बैक स्पेस यूज होगा। अगर जजमेंट आता है तो बैक स्पेस फुली यूज होगा, मतलब चार पांच शब्द भी आप डिलीट कर सकते हैं, एक दो लाइन भी आप डिलीट कर सकते हैं, बैक कर सकते हैं। लेकिन अगर प्लेन टाइपिंग आएगी तो प्लेन टाइपिंग में शायद लॉक कर दे बैक स्पेस। लॉक का मतलब ये होता है कि स्पेस मारने के बाद, इंटर मारने के बाद हो सकता है कि आप पीछे ना आ पाएँ, लॉक कर दे, ठीक है। वो आपको तब पता चलेगा जब आप मॉक टेस्ट दोगे, जब आप एग्जाम में अपेयर होगे और जो जो दो मिनट के लिए टाइपिंग आती है मॉक टेस्ट देने के लिए, तब आपको पता चलेगा कि बैक कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको तैयार दोनों तरीके से रहना है, मानसिक रूप से आपको दोनों तरीके से तैयार रहना है कि अगर बैक स्पेस लॉक कर देता तब भी हम टाइपिंग कर लें, अगर हम बैक स्पेस लॉक नहीं तब भी हम कर लें। देखिए बैक स्पेस देखिए बैक स्पेस बार बार यूज़ करने का एक लॉस है क्योंकि आपकी Speed कम आती है, ठीक है। तो आप धीरे धीरे टाइपिंग करिए, लेकिन अच्छे से करिए और ठीक है, कम से कम बैक स्पेस यूज़ करने की कोशिश करिए, ठीक है। अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, अगला वीडियो मैं बनाऊंगा क्योंकि और भी बहुत सारे सवाल हैं। समझ लीजिए बहुत सारे सवाल आ गए हैं, कल कोई वीडियो नहीं आ पाया था, कल मैं थोड़ा व्यस्त हो गया था, ठीक है। लेकिन मैं अगला वीडियो फिर से ला रहा हूँ सवालों से लेकर, क्योंकि और भी कई सारे सवाल हैं छात्रों के, बहुत परेशान है छात्र लोग, ठीक है। तो आपके मन में कोई और सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए और हमारे चैनल को Subscribe करिए क्योंकि रेगुलर वीडियोस मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ऐसे ही मैं आपको गाइडेंस प्रोवाइड करूंगा और टाइपिंग से रिलेटेड भी मैं आपको आपकी जो भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में लिखिए। इस वीडियो में इतना ही, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को Subscribe करिए, शेयर करिए। जय हिंद।